मथुरा की धरती है, गृह मंत्री यहाँ पहुंच चुके हैं और हेमा मालिनी जी अब चुनावी रैली को संबोधित करेंगे, उनके साथ मीटिंग के लिए आगे बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मुझे लगता है बेशकीमती लम्हा है, सब पार्टी के वर्कर्स एक साथ बैठे हैं और गृह मंत्री आप इनके लिए कैंपेन करने के लिए पहुंचे हैं। और बीते दिन धर्मेंद्र जी की भी बात हुई कि उन्होंने भी आपके लिए कहा कि टंकी पर चढ़ जाएंगे, लेकिन जीत कैसे आश्वस्त हो, इसके लिए स्ट्रैटेजी क्या बनाई जाती है कंस्टिट्यूएंसी लेवल पर? सर,
वैसे हेमा जी की जीत के लिए किसी स्ट्रेटजी की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पूरे क्षेत्र की जनता ये मानती है कि हेमा जी स्वभाव से भी बहुत ही सरल हैं, बहुत ही सहज हैं। और पहले उम्मीद लोगों को नहीं थी कि मथुरा के साथ इतना जीवंत रिश्ता वो बनाकर रखेंगी, लेकिन पांच वर्षों के अंदर जिस प्रकार का एक लाइव रिलेशन यहाँ के लोगों के साथ बनाकर इन्होंने रखा है, उससे अब लोग पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि जो आशंका थी पहले वो आशंका दूर हो गई। अब आगे के लिए भी हेमा जी को ही यहाँ से अपना प्रतिनिधि चुनकर हमको भारत की संसद में भेजना चाहिए।
आपको लग रहा है कि गृह मंत्री जी आपके लिए बोलेंगे तो लोग ज्यादा ध्यान से उनकी बात को सुनेंगे आपकी कंस्टिट्यूएंसी में?
डेफिनेटली उनके लिए बहुत क्रेज भी है, यहाँ लोग बहुत चाहते हैं उनको और वो जो कहते हैं वो, वो सही है।
धर्मेंद्र जी ने कहा कि वो पानी की टंकी पे चढ़ जाएंगे। राजनाथ सिंह जी आज क्या बोले ऐसा कि लोग आ, सोचे कि हेमा मालिनी के अलावा किसी के लिए वोट नहीं करना है?
देखिए, धर्म जी ने जो बोला था टैंकी के ऊपर, it's just just to please the audience in the last, but but generally he he spoke very good. बहुत अच्छा उन्होंने uh, मांगें की थी। उन्होंने कहा कि मैंने इतना विकास किया है यहाँ पर, इसके आधार पर, एंड then उन, उनके लिए बहुत क्रेज रहता है लोगों का, तो मैं मैं चाह रही थी कि वो आए, तो he spoke very well and I am sure it will help a lot.
अपनी सारी फिल्मी स्क्रिप्टें याद कीजिए। गृह मंत्री जी क्या बोले?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि धर्मेंद्र जी को जो है टंकी पर चढ़ने की नौबत नहीं आएगी, आप आश्वस्त रहो।
गृह मंत्री जी क्या बोले?
<laughs> टंकी पर चढ़ने की जरूरत नहीं है, वैसे ही सब अच्छा हो जाएगा।
ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम सभा की तरफ चलेंगे और वहां पर देखते हैं लोगों का मिजाज।
मैं मन से चाह रही थी कृष्ण की इस नगरी में ही आऊं, आप सबकी सेवा करने का अवसर मिला और मुझे ये अवसर दिया गया है। कहते हैं भगवान श्री कृष्ण की अनुमति के बगैर इस ब्रज क्षेत्र में कोई आ नहीं सकता, ना कोई जा सकता है। आ तो गई हूँ, आपके साथ हूँ और बहुत सारे विकास करने का एक अवसर मिला, इसके लिए मैं बहुत ही गर्व भी महसूस करती हूँ कि बहुत कुछ करने का अवसर मिला।
एयरफोर्स के जवानों भारत की धरती से ही नहीं, पाकिस्तान की धरती पर जाकर आतंकवादी ठिकाने का सफाया कर आतंकवादियों को मारने में कामयाबी हासिल।
हेमा मालिनी जी, राजनाथ जी ने तो पूरा एस पी बी एस पी को चुनौती दी यहाँ से और कहा बी एस पी एक बार उनके साथ भी आई थी तो उस वक्त वो परेशान हो गए थे, अब एस पी भी परेशान होगा। लेकिन समाजवादी पार्टी के आजम खान ने जिस तरह के अपशब्दों का इस्तेमाल किया है जया प्रदा के लिए, आ, वो कह रही हैं कि उनकी उम्मीदवारी कैंसिल होनी चाहिए। उन्होंने उनके अंडरगारमेंट्स के बारे में कमेंट किया, मतलब आ, क्या कहेंगे आप उसके लिए?
It's very very cheap comment, ऐसा बोलना नहीं चाहिए। एक महिला है, इसका सम्मान देना चाहिए, ये उनको आता ही नहीं ना। पहले से वो हमेशा ही अटैक करते रहे थे हमारे एनी विमेन, स्पेशली जयप्रदा जी को। वो अपना पर्सनल दुश्मनी को ऐसा दिखाना, it's very bad. I I completely I oppose it. Dirty comment, you cannot do this for any women. And and she is an artist and she has been very dedicated girl. She has been doing work for the last so many years.
वो तो कह रहे हैं कि उनकी उम्मीदवारी कैंसिल होनी चाहिए और उनके खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज हो गई है। आपको भी लगता है कि ऐसे उम्मीदवारों की जो उम्मीदवारी है वो कैंसिल होनी चाहिए?
जरूर कैंसिल होनी चाहिए। They can't comment like that on it because all the women will join together and will see that this doesn't happen. ऐसा नहीं होना चाहिए।